आज विलिजिस में रहते हैं, सबतर फीससे ज़ादा विलिजिस में रहते हैं बट ये भी बात सही है कि इंडिया इस अच्छी रन बाई इट्स सिटीज और टॉंस ये बात में इसे लिए कह रहा हूँ क्योंकि आज अगर आप तिलंगाना देखेंगे हमारी अगर पुरा जियोग्रफी अगर आप देखेंगे, अगर आप पॉपिलेशन के इसाफ से देखेंगे तो हमारी साइज होगी मलेशिया की, हम करीब करीब चार करोड हैं, अबादी, जंता, तो मलेशिया के साइज के हैं हिंदुस्तान में अगर देखेंगे आप, तो आज हम 28 राजियों में तिलंगाना 11 और 12 साइज पे हैं, पॉपिलेशन के इसाफ से, और अबादी के इसाफ से, जियोग्राफिकल साइज के इसाफ से, तो हम ना बड़े हैं ना छोटे हैं, हम बीच में कहीं हैं और आज अगर आप देखेंगे, तिलंगाना में सबसे अहम सिटी, सबसे इंपॉर्टन सिटी हैं हैं, हैजरबाद, साथी साथ हमारे 142 और, हैजरबाद के अलावा, 142 और municipalities और corporation हैं, बट जैसा अभी मैंने कहा आप से, while India lives in its villages, India is run by its cities and towns, and the reason why I say that is because, एक हमारी हैदरबाद शहर ऐसी हैं, जहां से आज तिलंगाना का 45 से लेके 50% तर GSDP यहीं से आती हैं, क्योंकि यहां पे economic activity, यहां पे जितने भी अभी कारिकरम चलते हैं, जितने भी economic activity चलता ह इसी को लेके पुरा राज चलता है, महराश्टर में भी, या हिंदुस्तान में चाहे कोई भी आप राज ले लो, या दुनिया में कोई भी आप देश ले लो, सभी का यही हालत है, मैं इसलिए यह बात कह रहा हूँ, हमारी एक बार बात हो रही थी सत्या नादिल्ला जी से सत्या नादिल्ला जी, माइक्रो सॉफ्ट के चेर्मेन हैं और सीई उओ हैं, हो हैधरबाद से हैं, एक बार आये थे यहां पर, तो हम लोग बात कर रहे थे, मैंने उनसे यही बात प्रस्ताव किया, मैंने कहा उनसे कि, पचास फीसद तक आज हमारी आमदनी, आज हमारी जी से, उन्होंने कहा, माइक्रो सॉफ्ट जीसी कॉर्पोरेशन, दो सो से जादा देशों में हम शामिल हैं, हमारी प्रेजन्स हैं, पर हमारी 80% रेविन्यू, दुनिया की 70 सिटी से हम मिलती हैं, जिन में से हैधरबाद है, बॉंबे है, दिल्ली है, चन्ने है, बाकी कहीं और, बैंगलूर है, ऐसे शहर है, तो मेरा कहने का ये मतलब है, कि आज हिंदुस्तान में जो कोई भी सरकार हो, चाहे हो राज सरकार हो, या केन सरकार हो, हम सभी लोगों को ये बेसिक चीज़ समझना चाहिए, कि अगर हिंदुस्तान को आगे ले जाना है, इंडिया को जो 5 ट्र बनना का जो एक ख्वाब हमारी है, एक ख्वाईश हमारी है, इसको अगर पूरा करना है, तो हमें ये बात जरूर याद रखना चाहिए, कि जितना जादा इंफरा स्टॉक्चर में हम पैसा लगाएंगे, वो भी हर्बन पॉकेट्स में, हमारे सिटी में, टाउंस में, उतन ही जाके इंदुस्तान आगे बढ़ेगा, ये बात कहीं सारे लोग नहीं समझते हैं, कहीं सारे गवर्मेंट नहीं समझते हैं, ये बहुत अहम बात है, दूसरी बात मैं ये कहना चाहता हूं आपसे, कि 2014 में, जब हमारी राज याँ बनी थी, कहीं सारे समस्यां आएं थे, इसलिए बात प्रावर्मोंस प्राव्लम दावी फेज़े वाज़ने थे, बिजली की खिलत थी, बहुत प्राव्लम थी, हाफते में दो दिन पावर हॉलिडे डिकलेर किया जा रहा था, हाफते में दो दिन इंडुस्ट्री बंद करना पड़ता था, और फार्मिंग सिक्ट ऐइट तो नाइन अवर्स पावर कट, अगर आपको एक चोटा सा चोटा जूस टॉल भी चलाना हो, एक चोटा जिरउक सेंटर भी आपको चलाना हो, Emeritor के बगार, जनरेटर के बगार काम नहीं चलता था अपार्टमेंट अगर है कोई सिटी में जनरेटरल तो लगना ही लगना है आप अपार्टमेंट में उतरते ही लिफ्ट चड़ने से पहले आपको डीजल वाला आपको उसमेला था था हर जगा ये वाला हालत था स्टेट का डिमांड था दस हजार मेगावाट से जादा पड़ हमारी इंस्टॉल केपैसिटी थी साथ हजार मेगावाट तो हम लोग पावर डेफिसिट स्टेट थे तो सबसे बड़ा चैलेंग तो ये था और दूसरी बात तिलंगाना राज बना एक नारे को लेकर कि पानी में जो हमारी जिवर वाटर है पानी है उसमें हमें जो इंजेस्टिस हमारे साथ किया गया जो नाइंसाफी हमारे साथ किया गया जो अन्याए हमारे साथ हुआ है उसको करेक्ट तरना था और तीशरी बात बहुत गरीवी one of the most backward states in the country कहा जाता था तेलंगाना को क्योंकि काफी सारे हमारे districts हमारे 10 जिला से 10 में से हैदरबाद को छोड़के बाकी 9 backward region grant fund मिलता था हमें BRGF 9 जिला को केंट सरकार ने गोशित किया था कि ये backward जिले हैं तो ये हमारी हालत थी 2014 में न बिजली थी न पानी थी गरीबी हर जगा हैदरबाद जैसी शहर के बारे में कहीं सारे शेंकाये हैं कि क्या होगा इसका ये वाला हालत था तो इसमें जब हमारी government बनी 2 जून 2014 को हमारे Chief Minister श्री केसियार सर ने ठान लिया था कि ना सिर्फ हमारी तेलंगाना की जनता को बलकि पुरे हिंदुस्तान को एक मिसाल की तरह क्योंकि हमारे लिए एक we've had the luxury of a clean slate beginning we've had the good fortune of a clean slate beginning क्योंकि नाया राज बन रहा है पहली बार एक नाया सरकार बन रही है तो उसमें आपको आपकी खुशनसीबी है कि you can start with a fresh mindset and a fresh approach तो पिछले नौ साल में क्योंकि हमने नौ साल complete किया इस जून में अभी दसवी साल चल रही है हमारी पिछले नौ साल में उन्होंने काफी सारे interesting चीज़ किया है चन्द चीज़ों के बारे में मैं कहूंगा और बाद में आप सवाल पूच सकते हैं मैं जवाब दूँगा पहली बात मैं तो यह कहूंगा आपसे मैं example देना चाहता हूँ क्योंकि कहीं सारे youngster भी है women leaders भी है, seniors भी है और 24 दिला से हैं महराष्ट्र में मैं ज़ादा लंबा चवड़ा नहीं बोलूँगा संख्षिप में कहने की कोशिश करूँगा पहली बात मैं यह बोलना चाहता हूँ कि दो हजार चवड़ा में हमारी पर कापिटा इंकम थी हमारी तलंगाना राज की एक लाग बारास एक लाग चाहँ थाजार रुपया एक लाग चाहँ थाजार रुपया 1,14,000 रूपीश वर इन पर कापिटा इंकम थे लंगाना वी वर रंक सम्वेर इंक्षिट और 16th spot in India बट इस यह अज़ अवर्च 31, 2023 तलंगाना पर कापिटा आओ इस 3,17,000 we are the highest in the country अवर ग्रॉस state domestic product GSDP राज के लिए GSDP, देश के लिए GDP तो हमारी GSDP जो थी 2014 में वो थी 5,05,000 करोड 5,05,000 करोड as of March 31st this year it is 13.27 लाग करोड अवर्ण अवर्ण